दीन द्याल उपाध्याय गोरगपूर विश्विदाले के मीडिया एवन जन्संपर कारियाले के तत्वाधान में विरस्पतिवार को आनलाइन व्याख्यान शरिंखला डायलाग का शुबारम किया गया इस दवरान कारिकरम को संबोधित करते हुए उद्घाटन सद्र के वक्ता दिल्ली विश्विदाले के राजनीत विज्ञान विशे के डाक्टर सौदेश सिंग ने कहा कि जब मैं मीडिया 2.0 कह रहा हूं उसका मतलब हाल के कुछ वर्षों में भारती मीडिया में आय को मिला गुटेनबर्ग के छापे खाने से अखबार टीवी रेडियो फेस्बुक होते हुए बात आगे पहुंच जा चुकी है मिशनरी पत्रकारिता वैवसाइक पत्रकारिता से आगे कार्पोरेट मीडिया के दौर में हम जी रहे हैं जहां किसी अन कंपनी की तरह मीडिया संगठन का उद्देश भी लापकमाना है आज देश में 1,18,000 से अधिक समाचार पत्र, 1,000 से अधिक रेडियो चैनल, 1,000 से अधिक टीवी चैनल, 60 करोड़ से अधिक इंटरनेट यूजर्स हैं, करीब 60 करोड़ ही स्मार्ट फून यूजर्स हैं, करीब 40 करोड़ सोशल मीडिया पर हैं, जिसमें Facebook, Twitter और WhatsApp शामिल है, परसार संख्या, TRP की लड़ाई अब हिट तक पहुँच चुकी है, विग्यापन शुरू से मीडिया का प्राड़ वायू था, आज भी है और आगे भी रहेगा, इस दोरान अपनी बात को विस्तार परदान करते हुए, इटरनेट पर अपनी बात कह सकता है, इस दोरान कारिकरम का संचालन दिपेंद मोहन सिंग और धन्यवाद ग्यापन, डाक्टर रूचिका सिंग ने किया, इस समंद में गुरकपुर नीज से बात करते हुए, महेंद सिंग ने कहा, महेंद्र कुमार सेंग, देखे, मीडिया योंग जन्संपर कारियाले, दीन दयाल उपाध्या गोरपुर विश्विद्याले के तत्वाबधान में एक लेक्चर सिरीज और्गनाइज हो रहे हैं, जिसका नाम है डायलॉग, और हमारे मानिक उल्पज जी ने भी इसके लिए अपना संदेश दिया है कि इसमें हम क्या करेंगे कि पुरे देश से विभिन छेत्रों में जो जो एमिनन परस्नाल्टी हैं उनको बुलाएंगे और वो अपना लेक्चर देंगे, और वो आज शुरू हुआ है, पहला लेक्चर आज चलना है, जिसमें हमने जो है एक मीडिय चेत्र से जुड़े, मेडिया और एजुकेशन चेत्र से जुड़े, डॉक्टर सुदेश सिंग, जो डेली उनिवस्टी में प्लिटिकल साइंस के प्राध्यापक है, उनका लेक्चर करा रहे है, मीडिया 2.0 की आधुनिक मीडिया, आज की मीडिया क्या है, और आज की मीड प्लिटिकल जो मुद्दें हैं, उनके विशे में अलग-अलग विशेशक जो है, इस पे बात करेंगे, और इसका हम सीधे फेस्बुक लाइब पर प्रशादन करेंगे, जैसा आज हो रहा है, और यह हम कोशिश करेंगे कि टाइमिंग जो है, शाम को पांच बज़े रहे है इसलिए हमने इसका नाम डायलॉग रखा है